हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं भारत के प्रमुख गवर्नर जनरल lord Cornwallis से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में। सभी प्रश्न एकदम इंपॉर्टेंट एवं सेलेक्टेड हैं जो आपकी आगामी परीक्षाओं में काफ़ी उपयोगी साबित होंगे, तो वीडियो को अंत तक अवश्य देखिएगा। तो चलते हैं अपने पहले प्रश्न की तरफ। आज की इस वीडियो का हमारा पहला प्रश्न है कि lord Cornwallis का कार्यकाल क्या था। देखिए, सबसे पहले हम कार्यकाल जानेंगे, जितने भी गवर्नर जनरलों के बारे में पढ़ेंगे भारत के। देखिए, जब भारत में अंग्रेजी शासन था तो अंग्रेजी शासन को चलाने के लिए गवर्नर बनाए गए, गवर्नर जनरल बनाए गए, वायसराय बनाए गए। आज की इस वीडियो में हम प्रमुख गवर्नर, जो फेमस गवर्नर हुए या फेमस गवर्नर जनरल हुए या फेमस वायसराय हुए, उनके बारे में हम अपनी सीरीज चला रहे हैं और उन, उन सभी गवर्नर जनरल या वायसराय के बारे में स्टेप बाय स्टेप आपको बताएंगे। तो देखिए, हर गवर्नर जनरल का या वायसराय का एक कार्यकाल होता है, तो उस कार्यकाल को अवश्य याद करिएगा। उसके कार्यकाल का मिलान पूछ लिया जाता है एग्जाम्स में कभी-कभी कि निम्न में से गवर्नर जनरल, जनरल के कार्यकालों को क्या कीजिए, मैच कीजिए, मिलान, मिलान कीजिए। ठीक है, ये बात याद रखनी है। तो देखिए, lord Cornwallis का जो कार्यकाल था वो सत्रह सौ छियासी ईस्वी से सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी तक ये भारत के गवर्नर जनरल रहे थे। ठीक है, ये बात याद रखनी है। और इस, इनसे संबंधित जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है अब उन, हम उनको देख लेते हैं। देखिए, सबसे पहला प्रश्न है हमारा कि किस गवर्नर जनरल ने इस शर्त पर भारत आना स्वीकार किया था कि वह गवर्नर जनरल के साथ-साथ भारत में प्रधान सेनापति भी रहेगा और आवश्यकता पड़ने पर काउंसिल के बहुमत की उपेक्षा भी कर सकेगा। तो याद रखना, ये गवर्नर थे lord Cornwallis. ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखना है। ये भारत पर इसी शर्त पर आए थे कि भारत के सेनापति भी रहेंगे और गवर्नर जनरल भी रहेंगे, और काउंसिल जो होती थी, ब्रिटिश काउंसिल होती थी, ये उनकी किसी भी बात को क्या कर सकते हैं, नकार सकते हैं। इन शर्तों पे क्या आए थे, भारत आए थे। ठीक है, और उन्होंने भारत आकर काफ़ी सारे विकास किए भारत में। आ, कुल मिला के कह सकते हैं काफ़ी सारे नए नए प्रयोग भी किए थे अपने साम्राज्य को बढ़ाने के लिए। अब देखिए, नेक्स्ट अगली बात देखते हैं कि इसी बात की फैक्ट्स देख लेते हैं। फिर इसके बाद में क्या किया, जब इन्होंने ऐसी शर्त रख दी तो ब्रिटिश पार्लियामेंट ने क्या किया कि सत्रह सौ छियासी में एक एक्ट पारित कर गवर्नर जनरल और सेनापति का पद क्या कर दिया, एक कर दिया कि गवर्नर, भारत का गवर्नर जनरल और सेनापति एक ही व्यक्ति रहेगा। ठीक है, और गवर्नर जनरल को अधिकार दे दिया कि वह विशेष परिस्थितियों में काउंसिल के बहुमत की क्या कर सकता है, उपेक्षा कर सकता है। ठीक है, उपेक्षा है यहाँ पे, अपेक्षा की जगह क्या है, उपेक्षा है, ये बात रखना, वो उसकी उपेक्षा कर सकता है यानी उसको मना कर सकता है। तो इस प्रकार ये अपने आप में संपूर्ण शक्तिशाली होकर भारत आया था lord Cornwallis. याद रखना कि भारत आने वाला सबसे शक्तिशाली गवर्नर, मतलब सर्वप्रथम अपने आप में शक्तिशाली गवर्नर कौन था, तो कॉर्नवालिस थे। ये अपनी सभी शक्तियों को अपने हाथ में यानी अपनी मुट्ठी में लेकर भारत आए थे। पॉइंट क्लियर हो गया। अब इनका सबसे इंपॉर्टेंट जो काम है भारत के लिए, इन्होंने सबसे जो भारत में अच्छा काम किया जो आज भी चल रहा है वो है सिविल सेवा।
तो याद रखना कि भारत में जो सिविल सेवा के जनक हैं वो lord cornwallis को ही माना जाता है। इन्होंने ही भारत में सिविल सेवाओं का प्रारंभ किया था। तो याद रखना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में पूछा जाता है कि भारत में सिविल सेवा के जनक कौन है, इसमें स्टार लगा लेना very very most important question है। तो याद रखना भारत में सिविल सेवाओं के जनक हैं lord cornwallis. ठीक है, क्लियर हो गया यहाँ तक प्रश्न। अब देखिए इसके फैक्ट्स देख लेते हैं कि सिविल सर्विसेज के कुछ फैक्ट्स देख लेते हैं, उस समय के इंपॉर्टेंट हैं, आपके लिए एग्जाम में आ सकते हैं सिविल सर्विसेज। ठीक है, याद रखना है। सिविल सेवाएं हैं हमारी। अब सिविल सेवाओं की देखिए कि सिविल सर्विसेज को भारत में ब्रिटिश साम्राज्य के इस्पात का चौखटा कहा जाता है। सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है, अगर पूछ लिया जाए कि ब्रिटिश भारत के अंतर्गत ब्रिटिश साम्राज्य के इस्पात का चौखटा, यानी हम कह सकते हैं लोहे की चौखट, लोहे की चौखट किसे कहा गया, तो सिविल सर्विसेज को कहा गया था। ठीक है, ये बात याद रखनी है। और जब कॉर्नवालिस ने सिविल सेवाएं शुरू की तो सिविल सेवाओं के अंतर्गत ये क्या करते थे, योग्यताओं के आधार पर व्यक्तियों की नियुक्ति करते थे और योग्यता के आधार पर व्यक्तियों की नियुक्ति करने का इन्होंने नियम बनाया था। ठीक है, उसके बाद में क्या होता है कि फिर अठारह सौ तिरपन में जाकर इस सिविल सेवा में क्या होने लगी, प्रतियोगी परीक्षाएं प्रारंभ हो गई, प्रतियोगी परीक्षाएं शुरू हो, हो गई और प्रतियोगी परीक्षाएं होने लगी। लेकिन ये जो प्रतियोगी परीक्षाएं इंग्लैंड में शुरू हुई, इंग्लैंड के अंतर्गत जो भी सिविल सर्वेंट सर्वेंट बनते थे वो प्रतियोगी परीक्षाओं के माध्यम से बनने लगे सिविल सर्वेंट। फिर उसके बाद में देखिए भारत में कब हुई ये प्रक्रिया शुरू, तो याद रखना भारत में जो प्रतियोगी परीक्षाओं के माध्यम से सिविल सर्वेंट सिविल सर्वेंट बनने की जो प्रक्रिया है वो उन्नीस सौ तेईस ईस्वी में शुरू हुई थी। ठीक है, तो याद रखना कि इस सेवा में उन्नीस सौ तेईस ईस्वी से भारत में भी प्रतियोगी परीक्षाएं होने लगी, ये बात याद रखनी है। और इंग्लैंड में कब से, अठारह सौ तिरपन ईस्वी से ही होने लग गई थी। तो अठारह सौ तिरसठ ईस्वी में देखिए जब प्रतियोगी परीक्षा नहीं थी उससे पहले ही हमारे भारत में कुछ भारतीय सिविल सर्वेंट बने थे, आईसीएस बने थे। तो याद रखना कि अठारह सौ तिरसठ ईस्वी में प्रथम भारतीय आईसीएस, यानी प्रथम भारतीय आईसीएस, इसको हम कह सकते हैं इंडियन सिविल सर्वेंट, कौन बने थे, सत्येंद्रनाथ टैगोर बने थे। तो याद रखना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि भारत के प्रथम आईसीएस कौन थे, यानी प्रथम इंडियन सिविल सर्वेंट कौन थे, तो सत्येंद्रनाथ टैगोर थे। उसके अलावा देखिए कुछ और भी कलेक्टर बने थे भारत में, आईसीएस बने थे, सिविल सर्वेंट बने थे, तो उनमें एक अंग्रेजों के ज़माने में आते हैं असम के कलेक्टर। ठीक है, कौन आते हैं, असम के कलेक्टर, जिनका नाम था सुरेंद्रनाथ बनर्जी। और इनको अंग्रेजों ने क्या किया था, नस्ली भेदभाव के कारण क्या कर दिया था, निलंबित कर दिया था। इंपॉर्टेंट पॉइंट से याद रखना है, कई कई बार पूछ लिया जाता है कि किस कलेक्टर को अंग्रेजों ने नस्ली भेदभाव के कारण निलंबित किया था, तो सुरेंद्रनाथ बनर्जी थे। और कहाँ के कलेक्टर थे, असम के कलेक्टर थे। इसके बाद में नेक्स्ट अगले पॉइंट देखते हैं कि सुभाष चंद्र बोस के बारे में सभी ने सुना होगा। तो सुभाष चंद्र बोस ने भी आईसीएस यानी इंडियन सिविल सर्वेंट की परीक्षा पास कर ली थी, लेकिन उन्होंने पास करने के बाद में इस परीक्षा से क्या कर दिया था, त्यागपत्र दे दिया था। उसके बाद में नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट यह है कि प्रारंभ में इस परीक्षा की अधिकतम आयु, यानी इस परीक्षा में फॉर्म फिल करने की जो अधिकतम आयु थी, न्यूनतम आयु थी, वो तेईस वर्ष थी। ठीक है, कि तेईस वर्ष तक इसमें फॉर्म फिल कर सकते हैं। उसके बाद में लॉर्ड लिटन ने इसको घटाकर कितना वर्ष कर दिया? 19 वर्ष कर दिया था। ये बात याद रखनी है। अब देखिए नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है हमारा कि भारत में पुलिस सेवा, यानी भारत में जो पुलिस सेवा है इसको भी शुरू किसने किया था भारत में? lord cornwallis ने। यानी दो इंपॉर्टेंट सेवाएं जो भारत में आज भी चलन में है, सिविल सेवा और पुलिस सेवा, ये दोनों को शुरुआत करने का श्रेय किसको जाता है? lord cornwallis को जाता है। lord cornwallis ने दोनों सेवाएं भारत के अंदर शुरू की थी। इन्होंने क्या किया था पुलिस सेवा को शुरू करने के लिए कि इन्होंने उससे इससे इनके पुलिस सेवा के को लागू करने से पहले क्या होता था कि जो पुलिस का कार्य था वो जमींदार करते थे। तो उन्होंने क्या किया lord cornwallis ने कि जमींदारों के हाथों से पुलिस का जो कार्य था वो छीन लिया, और छीनने के बाद में उन्होंने क्या किया कि जिले में 32 किलोमीटर की दूरी पर एक थाना स्थापित कर दिया। ठीक है, इस प्रकार भारत में पुलिस सेवा की क्या हुई, स्थापना हुई, पुलिस सेवा लागू हुई। तो हम कह सकते हैं कि भारत में पुलिस सेवा के जनक lord cornwallis हैं। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है कि बंगाल में स्थायी बंदोबस्त व्यवस्था किसने और कब लागू की थी? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, बहुत अच्छा प्रश्न है कि बंगाल में स्थायी बंदोबस्त व्यवस्था को किसने लागू किया। यानी कुल मिला के कह सकते हैं जमींदारों को स्थायी पट्टे दे दिए गए थे इस व्यवस्था में। तो याद रखना lord cornwallis ने बंगाल में स्थायी बंदोबस्त लागू किया था सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में। इसकी सन भी पूछी जाती है कि बंगाल में स्थायी बंदोबस्त कब लागू हुआ था, तो सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में लागू हुआ था। इसके अंतर्गत क्या होता था कि भूमि स्थायी रूप से जमींदारों को दे दी गई और इस व्यवस्था को इस्तिमरारी व्यवस्था यानी इस्तिमरारी बंदोबस्त या स्थायी भूमि कर प्रबंध भी कहते हैं। और इस व्यवस्था को सर्वप्रथम बंगाल, बिहार और उड़ीसा में लागू किया गया था। ये भी क्वेश्चन एग्जाम में बहुत ज्यादा पूछा जाता है कि स्थायी बंदोबस्त व्यवस्था को कहाँ पे लागू किया गया था, बंगाल, बिहार, उड़ीसा से। स्थायी बंदोबस्त व्यवस्था किससे संबंधित है? किसानों से संबंधित है, याद रखना किसानों की भूमि से संबंधित है। किसने लागू किया? lord cornwallis ने। कब? सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में। कहाँ लागू की गई? बंगाल, बिहार, उड़ीसा में। इस प्रकार इन सभी फैक्ट्स को आप याद करेंगे। बात करते हैं नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की कि भारत में जिला न्यायाधीश या मुंसिफ मजिस्ट्रेट के पदों का सृजन किस गवर्नर जनरल के काल में हुआ? तो याद रखना भारत में जिला न्यायाधीश और मुंसिफ मजिस्ट्रेट जैसे जो पद आज भी चलन में है, इन पदों को भी किसने शुरू किया था भारत में? lord cornwallis ने शुरू किया था सबसे पहले। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है कि भारत के किस गवर्नर जनरल के काल में चलती फिरती अदालतें, जिनको सर्किट कोर्ट्स भी कहते हैं, को स्थापित किया गया था? तो इसका सही आंसर lord cornwallis के काल में किया गया था। बात करते हैं नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की कि किस गवर्नर जनरल ने दास व्यापार, बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट्स है, दास व्यापार या दासों के निर्यात पर प्रतिबंध लगा दिया था? तो याद रखना lord cornwallis ने लगा दिया था सत्रह सौ नवासी ईस्वी में।
नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है हमारा कि lord cornwallis की कॉर्नवालिस संहिता जो सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में इन्होंने बनाई थी, किस पर आधारित थी? तो याद रखना शक्तियों के पृथक्करण के सिद्धांत पर आधारित थी कॉर्नवालिस संहिता। इन्होंने अपनी एक अलग से नियम पट्टिका बनाई थी जिसको कॉर्नवालिस संहिता कहते हैं और ये शक्तियों के पृथक्करण पर आधारित थी। इसमें क्या किया कि कॉर्नवालिस ने जो कर है और न्याय प्रशासन व्यवस्था है, इन दोनों को क्या कर दिया था, अलग-अलग कर दिया था, पृथक कर दिया था। बात करते हैं नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की। अगले क्वेश्चन में बात कही गई है, एक कथन है कि हमने बिना अपने मित्रों को शक्तिशाली बनाए अपने शत्रु को पंगु बना दिया है। यह कथन किसका है और किसके संदर्भ में कहा गया? तो जो ये कथन है ये lord cornwallis ने कहा था और कब कहा था? तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध के विजय के पश्चात कहा था, जब टीपू सुल्तान पर इन्होंने विजय प्राप्त कर ली थी तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध में, सत्रह सौ नब्बे और बानवे ईस्वी की बात है ये। इस समय इन्होंने ये कथन कहा था और इसी तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध के बाद में हुई थी श्रीरंगपट्टनम की संधि, जो lord cornwallis और टीपू सुल्तान के मध्य में हुई थी। श्रीरंगपट्टनम की संधि सत्रह सौ बानवे ईस्वी में, ये सत्रह सौ बानवे ईस्वी में हुई थी श्रीरंगपट्टनम की संधि। ये बहुत ज्यादा पूछी जाती है कि श्रीरंगपट्टनम की संधि किनके मध्य हुई, तो आपको याद रखना है टीपू सुल्तान व lord cornwallis के मध्य हुई थी और इसी समय इन्होंने यह कथन भी कहा था lord cornwallis ने। ठीक है, ये बात याद रखनी है। ये थी। इसके बाद में नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है हमारा कि किस एकमात्र गवर्नर जनरल की समाधि भारत में अवस्थित है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एकमात्र ऐसे गवर्नर जनरल जिनकी समाधि कहां पर है, भारत में है, तो वो याद रखना है, वो है एकमात्र governor general lord Cornwallis. ठीक है, इनकी जो समाधि है वो गाजीपुर में है, उत्तर प्रदेश के गाजीपुर जिले में है और अक्टूबर अठारह सौ पाँच में इनकी क्या हुई थी, मृत्यु हुई थी। उसके बाद में इनकी समाधि कहाँ बनाई गई, क्योंकि इनकी मृत्यु भारत में हुई थी, तो भारत में मृत्यु होने के कारण इनकी समाधि भारत के अंतर्गत गाजीपुर में है। वर्तमान में याद रखना है, क्वेश्चन पूछा जाता है कि lord cornwallis की समाधि कहाँ पर है, तो गाजीपुर उत्तर प्रदेश में है। और एकमात्र ऐसे गवर्नर भी हैं जिनकी मृत्यु यानी कह सकते हैं भारत में हुई और इनकी समाधि कहाँ पर है, भारत के अंदर ही है। ठीक है, ये थी दोस्तों आज की वीडियो के हमारे सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। क्वेश्चंस पसंद आए हो तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, आप हमारे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर लेना, क्योंकि ऐसे कंटेंट मैं आपके लिए लाता रहता हूं। फिर मिलूंगा नेक्स्ट अगली वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा, बाय बाय।